Welcome back guys, आज हम लोग खेलने जा रहे हैं Carnival Of Terror और मुझे यहाँ से निकलना होगा और मुझे कदम कदम पर नए नए ट्रैप का सामना करके आगे बढ़ना होगा। मेरे सामने काफ़ी लावा है, लेकिन बीच में जो ब्लॉक है मुझे इन्हीं सारे ब्लॉक पर जंप करके अगले स्टेज में जाना होगा और हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से जंप कर पा रहे हैं। यहाँ आ चुके हैं, बलून का पीछा करते हैं ताकि हम लोग सही डेस्टिनेशन पर पहुँच जाएं। नीचे आ चुके हैं, मेरे सामने पाइप है, पाइप का यूज़ करेंगे, नीचे जंप करेंगे, जंप करा, फिर से जंप करते हैं, जंप किया। मेरे सामने डिफरेंट कलर का बलून है जो कि ब्लॉक का काम कर रहा है। जंप करते हैं, आ चुके हैं, नीचे चलेंगे फटाफट से, नीचे आ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। उसके बाद देखते हैं क्या सीन है। यहाँ आ चुके हैं, यहाँ संभल के जाना होगा क्योंकि यहाँ पर फायर निकल रहा है और मुझे इसमें जलना नहीं है, इसीलिए अच्छी तरीके से जाना होगा। वेट करते हैं थोड़ा सा क्योंकि जल्दबाजी में मैं किल होना नहीं चाहता हूँ। आगे चलते हैं, आ चुके हैं यहाँ पर। अब मुझे पाइप पर जंप करते हुए अगले डेस्टिनेशन पर जाना होगा। जंप करते हैं, जंप करा, फिर से पाइप पर मुझे चलकर जाना होगा। और जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हमारे सामने का ट्रैप और भी ज़्यादा मुश्किल होता जाएगा। आगे चलते हैं और यहाँ संभल के, ये कार्निवल का हेड निकल रहा है। ये कार्निवल का हैंड काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है और हम लोग इस तरफ आ चुके हैं। अब मेरे सामने आयरन का खंभा है तो मुझे इस पर जंप करके अगले स्टेज में जाना होगा। तो जंप करते हैं, हम लोग यहाँ आ चुके हैं, इसके ऊपर चलेंगे। यहाँ जो आयरन का रॉड निकला हुआ है, मुझे इसी रॉड पर जंप करते हुए ऊपर की ओर जाना होगा। फटाफट से चलते हैं, उसके बाद देखेंगे कि अगला स्टेज का जो ट्रैप होगा वो आसान है, मुश्किल है या फिर बहुत मुश्किल है, ये तो ऊपर जाने के बाद ही पता चलेगा। और हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से आगे बढ़ रहे हैं बिना किसी दिक्कत के। फिर से जंप करा, यहाँ आ चुके हैं, मुझे सीधा जाना होगा। फटाफट चलते हैं रनिंग करके। हम लोग यहाँ आ चुके हैं। अब मेरे सामने और भी ज़्यादा पतला पाइप है और मुझे इस पर भी चलकर जाना होगा। तो अच्छी तरीके से चलकर चलते हैं, कुछ इस तरीके से जाएंगे। बहुत सही है मैन, फिर से आगे चलेंगे, उस तरफ चलते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से हम लोग जा रहे हैं। तब तक आप लोग चाहो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हो। बस थोड़ा और बचा है, दो तीन बार और मुझे कॉर्नर पर घूमना पड़ेगा। कॉर्नर पर हमारे कैरेक्टर को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है क्योंकि अगर थोड़ा सा मिस्टेक होगा तो हम लोग नीचे गिर जाएंगे। अच्छी तरीके से चलेंगे, बहुत सही है मैन। मेरे कैरेक्टर का बैलेंस अपने आप गड़बड़ होने लगता है। इसे अच्छी तरीके से लेकर आ चुके हैं, इस वाइट लेडर की मदद से ऊपर आ चुके हैं। डोर के अंदर चलते हैं, आ चुके हैं। संभल के सामने कटर है, कटर को हमें अच्छी तरीके से समझकर जंप करना है। हम लोग जल्दबाजी नहीं कर सकते तो मैंने पार कर लिया, आगे चलेंगे। और यहाँ पर भी आयरन का लेडर है, इस आयरन के लेडर की मदद से ऊपर चलते हैं। ऊपर जाने के बाद देखेंगे क्या सीन होता है। ऊपर हम लोग आ चुके हैं, मेरे सामने झूला है और मुझे वहीं पर जाना होगा, तो फटाफट से चलते हैं। यहाँ पर टेरर का जोकर मेरे पीछे पड़ चुका है। यह इविल जोकर है, इसके हाथ में नाइफ है। अगर मैं इसकी चपेट में आ गया तो ये मुझे किल कर देगा और मैं किल होना नहीं चाहता हूँ। ऊपर चलेंगे, फटाफट चलते हैं। अब देखते हैं क्या सीन होगा। क्या मैंने इसने मुझे एक बार किल कर दिया, लेकिन इस बार मैं किल नहीं होने वाला हूँ। इस बार मैं समझ गया कि ये जोकर फटाक से उस तरफ चला जाता है। मेरे पीछे आते आते जैसे हम लोग इसके ऊपर चढ़ते हैं वो जोकर इस तरफ पहले ही आ जाता है। इस बार अच्छी तरीके से जाएंगे। ओके, वो रहा जोकर, इतने आसानी से नहीं जाएंगे, जंप करेंगे। ऑल राइट, काफ़ी अच्छी तरीके से हम लोगों ने जंप करा। हमें कुछ सेकंड वेट करना होगा क्योंकि ये जो झूला है हमें सही डेस्टिनेशन पर लेकर जा रहा है। कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग पहुंच जाएंगे अगले स्टेज में और देखेंगे अगला स्टेज कैसा होने वाला है। यहाँ आ चुके हैं, नीचे उतर भी चुके हैं, आगे चलते हैं। अच्छी तरीके से जाएंगे क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ सिर्फ खतरा ही खतरा है। अगर थोड़ा सा भी हमारे कैरेक्टर का बैलेंस गड़बड़ हो गया तो नीचे खाई में गिर जाएंगे इतना दूरी पर, यानी किल होना तो तय है। इस तरफ चलेंगे, उसके बाद इस तरफ चलते हैं। मेरे सामने बैलून का ब्लॉक है तो मुझे जंप करना होगा। पहले रेड, ब्लू, उसके बाद ये ग्रीन, जंप करा, यहाँ आ चुके हैं। इसके ऊपर भी आ चुके हैं। मेरे सामने एक झूला है, ये मुझे नीचे लेकर जाएगा और ये झूला काफ़ी तेज़ चलता है, इसमें स्पीड काफ़ी ज़्यादा है, इसे स्लो करने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। नीचे लेकर आया, फिर से ऊपर जाएगा और फिर से नीचे ले आकर छोड़ देगा। उतरते हैं, उतर चुके हैं क्योंकि हम लोग आ चुके हैं अगले स्टेज में। और अब देखते हैं मेरे सामने का ट्रैप कैसा है। इसका कोऑर्डिनेशन भी मैं समझ चुका हूँ। अच्छी तरीके से आगे बढ़ेंगे, आगे चलेंगे। इस कटर से बचना पड़ेगा। इस कटर का कोऑर्डिनेशन भी मैं समझ चुका हूँ, दिक्कत वाली सीन नहीं है। इसका भी मैं समझ गया। ओके, क्या ही मैं बचा हूँ, देख रहे हो। अब मुझे सामने बॉल से बचना पड़ेगा। ये आयरन का बॉल काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है और मुझे इससे बचकर निकलना होगा। इसकी चपेट में एक कैरेक्टर भी आ चुका है, लेकिन ये मुझे नहीं रोक पाया। और ठीक मेरे सामने एक पोर्टल दिखाई दे रहा है और मुझे इसी पोर्टल के अंदर जाना है। तो चलो फटाफट से पोर्टल के अंदर चलते हैं और देख लेते हैं क्या सीन होगा। तो हम लोग यहाँ आ चुके हैं, ब्रिज को पार करना पड़ेगा अच्छी तरीके से। अगर मैं एक भी मिस्टेक करूँगा तो मैं किल हो जाऊँगा, मुझे फिर से इसे पार करना पड़ेगा और मैं किल होना नहीं चाहता हूँ।
यहाँ आ चुके हैं। अब मेरे सामने यहाँ पर फायर निकल रहा है जो कि गोल गोल घूम रहा है और मुझे इस फायर से बचते हुए यहाँ से जाना पड़ेगा। अच्छी तरीके से चलते हैं, स्टॉप लेके आराम से, जल्दबाजी नहीं कर सकते हैं। ओके, जैसे ये घूमेगा वैसे हमें यहाँ से निकलना होगा। इस ब्लॉक पर जंप करते हैं, आ चुके हैं। फिर से ऊपर चलेंगे, आ चुके हैं। एक बार और चलेंगे ऊपर। ऑल राइट, हम लोग इसके ऊपर भी आ चुके हैं। मेरे सामने आयरन का रॉड है और हम लोग इस पर काफ़ी अच्छी तरीके से जंप करके जा पा रहे हैं बिना किसी दिक्कत के। यहाँ भी आ चुके हैं, नीचे भी आ चुके हैं। मेरे सामने पोर्टल है, इसके अंदर चलेंगे। हम लोग आ चुके हैं इसके अंदर, जंप करते हैं, फिर से जंप करते हैं, फिर से एक बार जंप करेंगे। बहुत सही है मैन। फिर से आगे चलेंगे। ऑल राइट, फिर से चलते हैं। बहुत सही है मैन। यहाँ भी आ चुके हैं। आगे चलते अब देखेंगे मुझे क्या करना होगा। तीन चार प्लेट और हैं। यहाँ जंप करा, उसके बाद यहाँ, ये सबसे लास्ट जंप होगा। हम लोग यहाँ आ चुके हैं। अब मेरे सामने यहाँ पर स्काई ब्लू पोर्टल है। अब मुझे इसी स्काई ब्लू पोर्टल के अंदर जाना होगा। फटाफट से चलते हैं और हम लोग इसके अंदर आ चुके हैं। ऊपर चलते हैं, जंप करके, जंप करके यहाँ आ चुके हैं। फिर से जंप करा, फिर से जंप करेंगे और हम लोग यहाँ आ चुके हैं। इसके ऊपर चलते हैं, इसके ऊपर भी हम लोग आ चुके हैं। ऊपर जाना पड़ेगा। बहुत सही है मैन। और हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। बहुत सही है, आगे चलेंगे और यहाँ भी जंप करा, काफ़ी अच्छी तरीके से जंप करा। फिर से इसके ऊपर जाना पड़ेगा। इसके ऊपर भी हम लोग आ चुके हैं। अब मुझे कहाँ जाना होगा? इसके ऊपर आ चुके हैं। यहाँ पर भी एक पोर्टल है, अंदर चलेंगे। फिर से मेरे अंदर रनिंग का एबिलिटी आ चुका है। हम लोग सीधा ज्वालामुखी के अंदर जंप कर चुके हैं, यानी कि हम लोग आ चुके हैं अगले स्टेज में। और देख लेते हैं यह स्टेज कैसा है। मुझे सच में कुछ भी आइडिया नहीं है। आगे चलते फटाफट से इसके अंदर भी हम लोग आ चुके हैं। मेरे सामने काफ़ी खतरनाक सा लेजर है। मुझे इस लेजर से बचते हुए मुझे यहाँ से निकलना होगा काफ़ी अच्छी तरीके से। बहुत सही है मैन। हमें कुछ बार और जंप करना होगा, उसके बाद हम लोग यहाँ से आसानी से निकल पाएंगे बिना किसी दिक्कत के। आ चुके हैं डोर के अंदर, अगले स्टेज में आ चुके हैं। यहाँ पर चारों तरफ ट्रैप लगाया हुआ है। अगर मैं किसी भी ट्रैप में थोड़ा सा भी सटूंगा तो मेरा किल होना तय है और मैं किल होना नहीं चाहता हूँ। अच्छी तरीके से चलेंगे। ये रहा मेरे सामने डोर, अंदर चलते हैं। आ चुके हैं इसके अंदर। अब मुझे इसे भी पार करना पड़ेगा काफ़ी अच्छी तरीके से। इसका भी कोऑर्डिनेशन मैं समझ गया हूँ। अच्छी तरीके से पार कर रहे हैं। बहुत सही है मैन।
इसे पार करना पड़ेगा। क्या मैं मैं किल होते होते बचा हूँ, देख रहे हो क्या ये हम लोगों ने जंप करा तब जाके हम लोग बचे। अंदर चलेंगे, आ चुके हैं। अब मुझे इसे भी पार करना पड़ेगा। ये नीचे आ रहा है, ये लेजर है, इसका कोऑर्डिनेशन समझ के ही हम लोग जाएंगे। ओके, फिर से चलते हैं आराम से, जल्दबाजी नहीं। और ये सबसे लास्ट लेजर होने वाला है, इसे पार करते ही सामने डोर है। अब हम लोग जाने वाले हैं सबसे लास्ट स्टेज में। आ चुके हैं हम लोग सबसे लास्ट स्टेज में। अब मुझे क्या करना होगा, इस कार्ड का यूज़ करना होगा और यहाँ से निकल जाना है। तो कार्ड का यूज़ करते हैं और यहाँ से निकल चलते हैं। कुछ सेकंड वेट करना होगा और यहाँ पर हमारा कार्ट हो चुका है स्टार्ट। और धीरे धीरे ऊपर जाते जाते इस कार्ट में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर पावर आ जाएगा, रन मतलब बूस्ट करने का, और ये काफ़ी तेज़ तरीके से चलने लगेगा। ओके, अब ये धीरे धीरे बहुत स्पीड चलने लगा है। उसके बाद इस तरीके से चल रहा है, बहुत सही है मैन, इस तरीके से चलने लगा है। ओके, आगे चलेंगे। अब हम लोग पहुंचने ही वाले हैं सही डेस्टिनेशन पर। और यहाँ पर हमारा कार्ट जंप करके इस तरफ आ चुका है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता देना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को ऑल पे सेट।